हेलो फ्रेंड्स, Pinky रसोई में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए गाजर की एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। आपने गाजर का हलवा काफ़ी बार बनाया होगा, पर इस तरीके की रेसिपी कभी नहीं बनाई होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने गाजर बनाना। ये देखिए, मैंने लाल वाली गाजर ले ली है। आप चाहें तो ऑरेंज वाली भी ले सकते हैं। अब मैं इसको छील लूँगी। ये देखिए, मैंने इसको छील लिया है। अब इसको मैं छोटे छोटे पीस में कट भी कर दूँगी। ये देखिए, मैंने कट करके रख दिया है इसको। इसी तरीके से मुझे कट करना है ये। आप भी इसी तरीके से कट कर सकते हैं। अब इसको मैं कढ़ाई में रख दूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए, अब इसमें मैं दूध डालूँगी। ये मैंने कच्चा दूध डाला है। आप चाहे तो रूम टेम्परेचर वाला भी डाल सकते हैं, चाहे कच्चा दूध, कोई भी दूध ऐड करिए। ये रेसिपी बनाने में बहुत ही अच्छी होती है फ्रेंड्स। अब मैं इसको ढक के दस मिनट के लिए पकाऊँगी। ये देखिए, मेरे दूध गाजर में उबाल भी आ गया है। अब मैं इसमें दो चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। इसको मैं फिर से ढक के पकाऊँगी फ्रेंड्स पाँच मिनट के लिए, ताकि हमारी गाजर अच्छे से पक जाए। फ्रेंड्स, ये रेसिपी खाने में बहुत ही अच्छी होती है। आप ये रेसिपी जब एक बार बनाएँगे ना तो आप बार बार इसको बनाएँगे। और आपने ऐसी रेसिपी कभी देखी नहीं होगी गाजर की। ये देखिए, मैंने इसको ढक दिया है। और ये देखिए, मेरी गाजर हो चुकी है लगभग। चलिए देखिए, आप देख सकते हैं दूध भी कितना पक के आधा हो गया है। तो फ्रेंड्स, अब मैंने इसको एक जार में निकाल लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी चावल का आटा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें दो चम्मच चावल का आटा डाला है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये चावल का आटा मैंने घर में ही तैयार किया है। नॉर्मल चावल जो हम अपने घर में पकाते हैं, उसी चावल को मैंने मिक्सर में इसको पीस लिया है, उसी से तैयार किया है। अब मैं इसको पीस लूँगी चावल और गाजर को एक साथ। ये देखिए, हमारा पेस्ट बनके तैयार है फ्रेंड्स। अब मैं एक बर्तन लूँगी, उसमें चारों तरफ़ तेल लगा लूँगी। ये देखिए, मैंने ले लिया है। अब इसको मैं चारों तरफ़ तेल लगा लूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसमें अपना बैटर डालूँगी। ये देखिए, इसी तरीके से पूरा बैटर मैं इसमें डाल दूँगी। अब इसको मैं अच्छे से सेट कर लूँगी फ्रेंड्स, ताकि हमारा गाजर का पेस्ट है जो हर जगह अच्छे से फैल जाए। ये देखिए, इसी तरीके से ठोक ठोक के आप भी सेट कर लीजिएगा इसको। अब फ्रेंड्स, मैं एक बर्तन लूँगी, उसमें मैंने पानी रख दिया है। अब इसमें एक कटोरी रखूँगी। आप कोई स्टैंड भी ले सकते हैं, कोई और प्लेट भी रख सकते हैं जिसपे हमारा बर्तन अच्छे से सेट हो सके। अब मैं इस पे अपना जो मैंने पेस्ट तैयार किया था इसको अब इसको हम पाँच मिनट के लिए पकाएँगे।
तब तक हम इसका दूसरा पार्ट तैयार कर लेते हैं व्हाइट वाला। ये देखिए, मैंने तीन चम्मच चावल का आटा लिया है इसमें। ये फ्रेंड्स वही वाला चावल का आटा है जो अभी मैंने गाजर में डाल के पेस्ट बनाया था, वही है ये भी। शुगर पाउडर शुगर पाउडर भी फ्रेंड्स वही है, मैंने घर में चीनी को मिक्सर में थोड़ा सा चला लिया है। ये बहुत आसानी से तैयार हो जाता है। अब इसमें डालूँगी दूध। फ्रेंड्स ये दूध मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया, कच्चा दूध नहीं लिया है। आप भी कच्चा दूध ना लें, इसको उबाल के रूम टेम्परेचर पर ले सकते हैं या उबाल के थोड़ा ठंडा करके तब आप लीजिएगा इसको फ्रेंड्स। ये देखिए इसी तरीके से अब इसको घोल लेना है। एक पतला बैटर तैयार करना है फ्रेंड्स हमें इसका। फ्रेंड्स अब मैं इसमें डालूँगी इलायची पाउडर। आप चाहें तो वेनिला एसेंस, चॉकलेटी कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर डाल सकते हैं, पर मैंने इलायची पाउडर डाला है। अब इसको अच्छे से मैं फिर मिला लूँगी। ये देखिए इसी तरीके से। अब मैं आपको दिखाती हूँ मेरा बैटर कितना अच्छा बना है। ये देखिए इसी तरीके का फ्रेंड्स बैटर हमें तैयार करना है। ये देखिए फ्रेंड्स हमने गाजर को चेक कर ले रहे हैं। हमारी गाजर फ्रेंड्स पक चुकी है, लेकिन इसको अभी हम चेक नहीं करेंगे। अब इसके ऊपर हम डालेंगे अपना दूसरा बैटर। ये देखिए इसी तरीके से चारों तरफ से इस तरीके से फैला दीजिएगा ताकि अच्छे सेट हो जाए। अब इसको भी ढक के मैं फ्रेंड्स दस मिनट के लिए पकाऊँगी ताकि ये भी हमारा अच्छे से पक जाए। ये देखिए मैंने इसको ढक दिया फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स चावल वाला पेस्ट भी पक चुका है। अब इसको चाकू की सहायता से मैं चारों तरफ से कट कर लूँगी। अब देखिए बर्तन में से पलट के इसको निकाल के मैं आपको दिखाती हूँ कितना अच्छा बना है ये। ये देखिए आप देख सकते हैं देखने में कितना सुंदर लगता है। आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी ये। ये देखिए फ्रेंड्स इसकी आप दोनों लेयर देख सकते हैं कितनी अच्छी सेट हुई है। तो चलिए अब मैं इसको कट करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए इसी तरीके से कट के आप इसको जब मन करे तब बनाइए। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है फ्रेंड्स। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरा वीडियो कैसा लगा। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको कट कर लिया है। अब आप देख सकते हैं जिसकी दोनों लेयर कितनी अच्छी लग रही देखने में। कभी आपके यहाँ गेस्ट आए तो भी आप बना के खिलाइए, बिना तारीफ किए जा नहीं पाएंगे। ये देखिए मेरी रेसिपी पूरी बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।